चलिए आज हम लोग पढ़ते हैं संसदीय प्रश्न। अब हम लोग हफ्ते में दो दिन ऐसा निकालेंगे जहाँ से हम लोग ऐसे, ऐसे प्रश्नों को तैयार करेंगे जहाँ से सभी परीक्षाओं में प्रश्न आने बिल्कुल तय हो। आज का जो हम लोग का टॉपिक है वो है संसदीय प्रश्न। आप जानते हो जानते होंगे संसद में तीन प्रकार के, संसद के तीन प्रमुख सत्र होते हैं। कितने सत्र होते हैं संसद के? तीन सत्र। इन तीनों सत्रों के बारे में हम लोग बारीकी से देखते हैं। अगर पहले सत्र की बात करें तो जो पहला सत्र होता है उसे कहते हैं हम बजट सत्र। क्या कहते हैं? संसद का पहला सत्र होता है उसे कहते हैं बजट सत्र। सॉरी, आप लोग को दिख नहीं रहा होगा, हम और डार्क कलर लेते हैं ताकि आपको दिखे। पहला क्या होता है? हमारा बजट, बजट सत्र होता है। पहला सत्र कौन सा होता है? बजट सत्र। यह वर्ष का प्रथम सत्र जो होता है वो बजट सत्र कहलाता है। यह फरवरी से मार्च के बीच होता है। यह कब होता है? यह फरवरी से मार्च के बीच होता है। अभी हाल ही में इसके नियम को परिवर्तित किया गया। सरकार के लिए आवश्यक है कि कोई भी कर लगाने या कोई व्यय करने से पूर्व उसमें क्या होती है, संसद की स्वीकृति अनिवार्य होती है। किसकी स्वीकृति? संसद की स्वीकृति अनिवार्य होती है। और हम ये जानते हैं कि प्रत्येक वर्ष सरकार या बजट, मतलब एक वर्ष का, पूरे एक वर्ष के आय और व्यय का जो ब्यौरा होता है उसे एक रुपए के माध्यम से सरकार को क्या करना होता है, पेश करना होता है। ठीक है। और लेखा जोखा होता है वो संसद में प्रस्तुत करती है। ठीक, इसमें भी दो बजट होते हैं, एक होता है आम बजट, दूसरा होता है रेल बजट। ये प्राय अलग अलग थे, लेकिन अब दोनों को मर्ज कर कर एक ही बजट के रूप में इसका अध्ययन किया जाता है। फिर आते हैं अगला जो है आपका वो मानसून सत्र। ध्यान दीजिएगा, मानसून सत्र। मानसून सत्र में क्या होता है? यह जुलाई से अगस्त माह के बीच होता है। फिर होता है जो अगला, वह होता है शीतकालीन सत्र। कौन सा होगा? शीतकालीन सत्र। कौन सा सत्र होगा? शीतकालीन सत्र। यह भी यह वर्ष का तीसरा या अंतिम सत्रकालीन होता है। यह नवंबर से दिसंबर में होता है। यह नवंबर और दिसंबर में होता है। इस प्रकार ये तीनों जब संसद की सत्र होता है, संसद की बैठकें होती हैं, उस समय संसद में कुछ प्रश्न पूछे जाते हैं। आज चलते हैं उन्हीं प्रश्नों के बारे में एक विशेष चर्चा, एक विशेष अध्ययन करते हैं, जो सभी परीक्षाएं, कोई परीक्षा हो, यदि उसमें समान अध्ययन है तो वहां से यह प्रश्न जरूर पूछे जाते हैं। तो हम उम्मीद करते हैं कि आप भी हमारे साथ तैयार होंगे और हम लोग भी मिलकर इस प्रश्न को तैयार करते हैं। पहली बात, हम ये जानते हैं कि संसदीय जो प्रश्न होते हैं उन्हें हम चार तरह के भागों में बांटते हैं। उसके पहले एक छोटा सा प्रश्न हम आपको देंगे कि संसद की दो बैठकों के बीच में कुल कितने समय का अंतराल होना चाहिए? माने संसद की किन्हीं दो बैठकों के बीच में अधिकतम कितने समय का अंतराल होना चाहिए? इसका जवाब आप कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। उम्मीद करते हैं आप सभी अपना जवाब जरूर देंगे। अब आते हैं संसद के में जब बैठक होती है तो वहाँ पे निम्नलिखित प्रकार के प्रश्न जन्म लेते हैं, उन्हीं प्रश्नों के बारे में आते हैं, पढ़ते हैं। पहला है संसदीय प्रश्न। क्या पढ़ते हैं? संसदीय प्रश्न। संसदीय प्रश्न में क्या होता है? पहला होता है, यहाँ पे देखते हैं तारांकित प्रश्न। कौन सा है? तारांकित प्रश्न। तारांकित प्रश्न भी दो प्रकार के होते हैं। यहाँ पे हमने देखा कि जो तारांकित प्रश्न होते हैं ये भी कितने प्रकार के होते हैं? दो। पहला तो एक होता है लोकसभा में, दूसरा होता है राज्यसभा में। ठीक है, और लोकसभा में जो होता है वहां पे एक सदस्य केवल एक प्रश्न पूछ सकता है, एक दिन में कुल 20 प्रश्न ही पूछे जा सकते हैं। जबकि राज्यसभा की बात करें तो एक सदस्य यहाँ पे तीन प्रश्न पूछ सकता है और यहाँ पे प्रश्न पूछने की कोई सीमा नहीं है। ये दोनों बातें स्पष्ट कर लीजिए पहले। तारांकित प्रश्न लोकसभा और राज्यसभा दोनों में पूछे जाती है, जबकि लोकसभा का एक सदस्य केवल एक ही प्रश्न पूछ सकता है, मतलब एक सदस्य एक प्रश्न, और अधिकतम 20 से ज्यादा प्रश्न लोकसभा में नहीं पूछे जा सकते। जबकि राज्यसभा का एक सदस्य तीन प्रश्न पूछ सकता है और प्रश्न पूछने की कोई सीमा निर्धारित नहीं है, अर्थात हम अनंत प्रश्न या पूछे जा सकते हैं। अब प्रश्न आता है कि तारांकित प्रश्न किसे कहते हैं। चलिए आज हम लोग देखते हैं कि तारांकित प्रश्न किसे कहते हैं। ध्यान से सुनिएगा। तारांकित प्रश्न वह होता है जिसका उत्तर मौखिक मांगा जाता है। मतलब तारांकित प्रश्न वह होता है जिसका उत्तर मौखिक माना जाता है। कैसा उत्तर उसका मौखिक मांगा जाता है। पहचान के लिए उस पर स्टार बना होता है। इस प्रकार के प्रश्न पर क्या बना होता है? स्टार बना होता है, इसलिए इसे तारांकित प्रश्न के नाम से भी जाना जाता है। इसके साथ अनुपूरक प्रश्न भी पूछे जा सकते हैं। इसके साथ क्या होता है? अनुपूरक। ध्यान दीजिएगा, याद कर लीजिएगा, यहां से प्रश्न आपके आए हैं। यहां से अनुपूरक प्रश्न भी पूछे जा सकते हैं। कौन से प्रश्न? अनुपूरक। मौखिक उत्तर के लिए एक दिन में केवल 20 प्रश्नों को ही सूचीबद्ध किया जाता है। मतलब एक दिन में केवल 20 प्रश्नों को ही सूचीबद्ध किया जा सकता है, ये लोकसभा के लिए। तो यह था तारांकित प्रश्न। इसे तारांकित क्यों कहते हैं ये हमने बता दिया। इसका उत्तर मौखिक पूछा जाता है। लोकसभा और राज्यसभा में इसके बारे में हमने बता दिया। यदि फिर भी आपको कोई समस्या रहती है, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर आप हमें जरूर बताइएगा, ताकि हम लोग भी आपकी जो समस्या है उसे और कम कर सकें। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग। उम्मीद करते हैं यह टॉपिक आपको पूरी तरह से समझ में आ गया होगा। अब देखते हैं आगे। अगला है अतारांकित प्रश्न। देखिए यहाँ पे दिख रहा है अतारांकित प्रश्न। यहाँ पे दिख रहा है लोकसभा में एक सदस्य चार प्रश्न पूछ सकता है और कुल 230 प्रश्न पूछे जा सकते हैं। ध्यान दीजिएगा, अतारांकित प्रश्न एक सदस्य चार प्रश्न पूछ सकता है और कुल कितने पूछ सकता है? 230 प्रश्न। जबकि राज्यसभा में एक सदस्य कोई सीमा नहीं है, कोई कितना प्रश्न पूछ सकता है, कुल प्रश्न की भी कोई सीमा नहीं है। मतलब राज्यसभा में यहाँ पे न प्रश्न की कोई सीमा निर्धारित है, न कुल प्रश्न की सीमा निर्धारित है। मतलब प्रत्येक सदस्य चाहे जितने प्रश्न पूछ दे और उसकी संख्या भी अनिश्चित है। ठीक, अब आते हैं अतारांकित प्रश्न किसे कहते हैं, इस विषय में भी थोड़ा सा चर्चा हम लोग कर लेते हैं। देखिए, अतारांकित ऐसे प्रश्न होते हैं जिसका लिखित उत्तर प्रश्नकाल के बाद जिस मंत्री से वह प्रश्न पूछा जाता है उसके द्वारा सभा के पटल पर रखा मान लिया जाता है। ध्यान दीजिएगा, यह लिखित प्रश्न होता है, यह प्रश्नकाल के बाद, प्रश्नकाल के बाद एक प्रश्न उठता है, प्रश्नकाल क्या होता है इसको भी हम लोग पढ़ते हैं, पहले जान लेते हैं। प्रश्नकाल के तुरंत बाद मंत्री से प्रश्न पूछा जाता है। किससे? मंत्री से प्रश्न पूछा जाता है। किससे? मंत्री से प्रश्न पूछा जाता है। उसके द्वारा सभा के पटल पर, जो सभा की पटल होती है उस सभा की पटल में इसका उत्तर क्या होता है, रखा जाता है। कहाँ पे? सभा के पटल में इसका उत्तर रखा जाता है। और ध्यान दीजिएगा, एक दिन में यहाँ पे 230 प्रश्न पूछे जा सकते हैं लोकसभा के द्वारा। ठीक, अब यहाँ से एक प्रश्न हमारे आपके बीच में आ गया कि प्रश्नकाल क्या होता है। आइए इसके उत्तर के बारे में हम लोग जानते हैं ये प्रश्नकाल क्या होता है। कौन सा काल? प्रश्न काल। चलिए उसके लिए हम लोग थोड़ा सा आइए हम जानते हैं प्रश्नकाल क्या होता है। ये प्रश्नकाल के बारे में अगर हम देखना चाहें तो सामान्यतः लोकसभा की बैठक, जो लोकसभा की बैठक होती है, लोकसभा के बैठक, लोकसभा की बैठक का पहला घंटा, लोकसभा की बैठक की जो पहला घंटा होता है, लोकसभा की बैठक की पहली घंटा, जो पहला घंटा होता है, अर्थात दोपहर के 11 से 12 बजे, दोपहर के 11 से 12 बजे के प्रश्नों के लिए होता है। इसे ही हम प्रश्नकाल के नाम से जानते हैं। किस नाम से? प्रश्नकाल के नाम से जानते हैं। ध्यान दीजिएगा, लोकसभा की बैठक का जो पहला घंटा होता है 11 से 12 बजे तक, उसे प्रश्नकाल के नाम से जाना जाता है। किस नाम से? प्रश्नकाल के नाम से जाना जाता है। दूसरी बात जो याद करने योग्य है आपके, वो ये है कि इसका संसद की कार्यवाही में विशेष महत्व है। प्रश्नकाल के दौरान सदस्य प्रशासन और सरकार के कार्यकलापों के प्रत्येक पहलू पर क्या कर सकता है, प्रश्न पूछ सकता है। अर्थात जो प्रश्नकाल होता है, प्रश्नकाल में संसद की कार्यवाही में विशेष महत्व है। प्रश्नकाल के दौरान जो सदस्य होता है, प्रशासन और सरकार के कार्यकलापों के प्रत्येक पहलू पर क्या कर सकता है? प्रश्न पूछ सकता है। क्या कर सकता है? प्रश्न को पूछ सकता है। ठीक, इससे जो सरकार की जो स्थिति होती है वो मजबूत होती है, अपनी नीति कदम के अनुरूप ढालती है। अच्छा, इसकी ये शुरुआत जो है कहाँ हुई थी? इंग्लैंड में हुई थी। कहाँ पे? एक सेकेंड, इसका जो शुरुआत हुआ था वो इंग्लैंड में हुआ था। कहाँ हुआ था? इंग्लैंड में हुआ था। और यह सर्वप्रथम 1721 में आया और यहाँ इंग्लैंड से इसकी प्रारंभ की गई थी। भारत में संसदीय प्रश्न पूछने की पद्धति की शुरुआत अठारह सौ बानवे में हुई थी। कब हुई थी? अठारह सौ बानवे में। अगर भारत में देखा जाए तो कब हुई थी? अठारह सौ बानवे। अठारह सौ बानवे से याद होगा भारत परिषद अधिनियम जब आया था उसी के बाद से प्रश्नकाल चयन में आया, जबकि इंग्लैंड में ये 1721 में आया था। ये संसद की कार्यवाही का पहला घंटा होता है दस, सॉरी ग्यारह से बारह बजे का। ठीक, और सदस्य जो होता है प्रशासन जुड़ी समस्याओं को प्रस्तुत कर पाते हैं, मंत्रालय अपनी नीतियों की लोकप्रियता का अनुमान लगाते हैं। ठीक, इसमें क्या होता है, व्यापक जो लोक महत्व वाले मुद्दा होता है, इसके माध्यम से आयोग की नियुक्ति, न्यायालयी जांच अथवा कई विधान भावनाओं को बताया जाता है। तो ये था हमारा प्रश्नकाल। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। प्रश्नकाल के बाद फिर हम लोग उसी क्रम में तारांकित, अतारांकित, अब अल्प सूचना प्रश्न के बारे चलिए अब हम लोग पढ़ते हैं। हमने क्या पढ़ लिया? इसके पहले हमने तारांकित प्रश्न को पढ़ लिया, अतारांकित प्रश्न पूछ लिया, फिर हमने प्रश्नकाल को भी पढ़ लिया। किसको? प्रश्नकाल को। यहाँ से एक प्रश्न भी हम पूछेंगे कि प्रश्नकाल की शुरुआत भारत में कब से हुई? इसका जवाब कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। उम्मीद करते हैं कि अब हमें इसका जवाब जरूर देंगे। अब आगे जो हम लोग का वो पढ़ना है अल्प सूचना प्रश्न। देखिए अल्प सूचना प्रश्न में देखिए अगर ध्यान से देखा जाए तो यहाँ विशेष कुछ नहीं दिया है, इसके बारे में आपको बता देते हैं। यह अविलंब अविलंबनी लोक महत्व से संबंधित होता है, जिसे एक सामान्य प्रश्न हेतु 10 दिन के अवधि, मतलब 10 दिन का इसमें समय दिया जाता है, उसमें प्रश्न को पूछा जाता है, जिसका जवाब मौखिक उत्तर दिया जाता है। इसके बाद अनुपूरक प्रश्न पूछे जाते हैं। इसी के बाद क्या होते हैं? अनुपूरक प्रश्न पूछे जाते हैं। एक छोटा सा सवाल आपसे कि अनुपूरक प्रश्न क्या होता है? कौन सा प्रश्न? अनुपूरक। ध्यान दीजिएगा, अनुपूरक प्रश्न क्या होता है, इसका जवाब आप कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। इसका भी उत्तर मौखिक होता है, मतलब दस दिन के लिए होता है, दस दिन से कम अवधि के भीतर सूचना देकर ये पूछा जाता है। फिर आते हैं गैर सरकारी सदस्यों के प्रश्न। ये संसदीय नियम के 40 के अंतर्गत पूछे जाते हैं। मतलब जो गैर सरकारी सदस्यों से पूछे गए प्रश्न होते हैं ये स्वयं सदस्यों से ही पूछा जाता है। ये क्या होता है? स्वयं सदस्य होते हैं उन्हीं से प्रश्न पूछा जाता है, और वो वह उस स्थिति में पूछा जाता है जब इसका विषय सभा के कार्य से संबंधित किसी विधेयक, संकल्प या अन्य मामलों से संबंधित हो, उसके लिए वह सदस्य उत्तरदायी हो। इस प्रकार हम लोगों ने महत्वपूर्ण संसदीय प्रश्न के बारे में पढ़ लिया, जो परीक्षा के दृष्टिकोण से सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण होता है। फिर भी यदि आपको किसी प्रकार कोई समस्या है तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। इसी प्रकार से हम लोग रट, रटलो प्रश्न की एक सीरीज लगातार क्रम से लाते रहेंगे, जहाँ पे हम हर एक परीक्षा के संबंध में विशेष प्रकार की वार्ता करेंगे। तो उम्मीद करते हैं यह टॉपिक आपको पूरी तरह समझ में आ गया होगा। तो इस वीडियो लिंक को आप सभी शेयर कर दीजिएगा, साथ ही साथ इसकी पीडीएफ जो आपको हमारे टेलीग्राम पे मिलेगी। टेलीग्राम आप इंस्टॉल करिएगा, सर्च करिएगा दुर्गेश सर बिना स्पेस दिए। जैसे दुर्गेश सर सर्च करेंगे तुरंत आपके सामने E-Learning With Durgesh आ जाएगा और E-Learning With Durgesh को आप ज्वाइन कर लीजिएगा। और E-Learning with Durgesh Facebook page, Twitter, Instagram, YouTube पे तो आप देख ही रहे हैं, हर जगह आपको उपलब्ध मिलेगा। और इसी के साथ इस वीडियो लिंक को शेयर कर दीजिएगा। ऑनलाइन क्लास के लिए six three zero six three double four three six seven पर आप कॉल करके ऑनलाइन क्लास संबंधित जानकारी ले सकते हैं। आप सभी को ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और इस वीडियो लिंक को अपने सभी साथियों तक जरूर शेयर कर दीजिएगा। और आप यहाँ से एक प्रश्न तो जरूर पूछे जाते हैं, इसलिए एक बार पूरी तरह से आप तैयार कर लीजिएगा। और इसी के साथ आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।